दोस्तो 2020 की सुरुवात में ही बहुत सारी नेट्फिक्स पर मूवी रिलीज हो चुकी हैं लेकिन आज हम बात करेंगे कुछ ऐसे मूवीज के बारे में जिन्हें रिलीज की गई है जैनुवरी और मार्च के बीजो बीच लेकिन इन में से बहुत सारी मूवीज को सायद आप भूल गए हैं या फिर कैसकते हैं कि इन में से बहुत सारी मूवीज को सायद आपने मिस्ट कर दिया हो तो चलिए जानते हैं कि कौन-कौन से ऐसे इंट्रेस्टिंग मूवीज हैं आज के हमारे इस टॉप 10 काउंडाउन में आज जाता जानकरी और डाउंलोड के लिए डिस जो मिशिंग गल्स रहते हैं उनको भी वो खुचके निकालना चाहती है मूवी में लास्ट है क्या वो अपने मकसद में कामियाब हो पाती है या फिर नहीं हो पाती है इसी को पर बेस करके यह कंप्लेट मूवी बनी है और इस मूवी को आम डिवी रेटिंग देती है 10 में 6 नंबर 8 गिल्टी मिस्ट्री और तिलर को पर बनी इस मूवी को रिलीस की गयाथी 2020 में और मूवी की स्चोरी शूरू होती है एक लड़की से जो की एक लड़के को लड़के को आपर क्लेम करती है कि उसने उसके ओपर अत्याचार किया है मूवी में लास्ट तक क्या वो और इस movie को IMDb rating देती है 10 में 5.8 नमबर 7, To All The Boys 2, PSI Still Love You movie based है, drama और comedy activity के ओपर और इस movie को release की गई है 2020 में movie की story आपको college life में डे जाती है जहांपे आप देख पहेंगे कि एक लड़की और एक लड़के के बीच किस तरह relationship बनती है जो के belong करते हैं एक देम ही दूसरे community से movie की story बहुत जादा romantic है और जिन्हें romantic movie देखना पसंद है उनके लिए best movie है और इस movie को IMDb rating देती है 10 में 6.1 नमबर 6, All The Bright Places drama और romance के ओपर बनी इस movie को release की गई है 2020 में movie की story शुरू होती है एक लड़के एक लड़की से जो कि एक दूसरी से मिलते हैं और उनमें प्यार सुलू हो जाता है लेकिन बीच में कुछ ऐसे condition आ जाते हैं जिस कारण से उनके बीच break up की नौबत आ जाती है लेकिन movie में last है क्या वो अपनी relationship को ठीक ठाक complete कर पाते हैं या फिर नहीं कर पाते हैं इसी को पर बिस करके यह complete movie बनी है movie heart touching है प्लस emotional activity से भरी पड़ी है और इस movie का अट डिवी rating देदी है 10 में 6.5 नंबर 5 horse girl drama और mystery के बनी इस movie को release की गई है 2020 में movie की story शुरू होती है कैसे लड़की से जिसे हमेशा से अशा लगता है कि उसके आसपास कोई ना कोई है movie में क्या सच में उसके आसपास कोई रहता है या फिर सिर्फ उसका एक दिमागी ब्रहम है movie actually आपको थोड़ी बहुत horror activity जैसे भी लग सकती है और इस movie को IMDb rating देती है 10 में 5.9 नमबर 4, Uncut James mystery और crime के उपर बनी इस movie को release की कई थी 2020 में movie की story शुरू होती है Adam से जो कि एक jewelry swap चला रहे होते हैं लेकिन उनके उपर बहुत सरे करजे भी रहते हैं और इसी करजे के कारण वो लोगों से छिपते फिरते हैं लेकिन अचानक से ही उनके life में एक ऐसा James आता है जिस कारण से उनकी life completely change हो जाती है आखिरकार वो changes किस तरह आती है ये इस movie में देखने लायक है और इस movie को IMDb rating देती है 10 में 7.6 नमबर 3, The Last Thing He Want ड्रामा और mystery को बर बनी इस movie को release की गई है 2020 में और movie की story शुरू हती है एक reporter से जो कि अपने पिता को किसी भी तरह से बेकरसूर सावीत करना चाती है असल में उनके पिता एक gangster और drug smuggling के case में फस जाते हैं और last तक क्यों वो reporter अपने पिता को बेकरसूर सावीत कर पाती है या फिर नहीं कर पाती है इसी को बेस करके ये complete movie बनी है और इस movie को अंड़ी रेटिंग देती है 10 में 4.3 नमबर टू, Spencer Confidential mystery, action और thriller के बनी इस movie को release की गई दी 2020 में और movie की story शुरू हती है एक policeman murder से जिसे solve करने के लिए Spencer को hire गया आता है movie में last तक क्या Spencer उस murder mystery को solve कर पाते है या फिर नहीं कर पाते है इसी को बेस करके ये complete movie बनी है movie, action और thriller activities से भड़ी परी है और इस movie को अंड़ी रेटिंग देती है 10 में 6.2 और last और नमबर बन पर हम बात करेंगे Guns Akimbo action और adventure के बनी इस movie को release की गई है 2020 में लेकिन movie की dubbing अभी तक की नहीं गई है हिंदी में in future इसे हिंदी dubbing भी कर दी जाएगी movie की story शुरू होती है मायल से जो की video game developer है लेकिन वो अचानक से ही एक sequence नाम के game के trap में फच जाते है movie में last तक क्या वो sequence नाम के game के trap से बाहर निकल पाते है या फिर नहीं निकल पाते है एक है और इस movie का mdb rating देती है 10 में 6.5 तो दोस्तों उमीद करता हूँ कि आपको आज का countdown अच्छा लगा होगा और अच्छा लगा है तो प्लीज में चैनल को subscribe करें like बटन जरू दाबाय कामेंट हम जरू शेयर करें तो फिर मिलते हैं